Axar English Academy के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है और आज हम एक वर्ड लेकर के आए हैं, word of the day की हमने एक सीरीज स्टार्ट किया है जिसमें हफ्ते में आपको 5 वीडियो मिलेंगे और इन वीडियो से काफ़ी आपका फ़ायदा होगा। फ़ायदा तभी होगा जब इसमें बताए गए स्ट्रक्चर, बताए गए वर्ड्स और सेंटेंसेस को आप इंग्लिश बोलने में इम्प्लीमेंट करेंगे, तभी ये वीडियोज आपका फ़ायदा कर पाएंगे। और ये वीडियो कैसे लगते हैं, word of the day series के वीडियो कैसे लगते हैं, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। पहले पूरा वीडियो देखिए फिर कमेंट करके आप हमें बताइएगा। और ये काफ़ी आसान है, अगर आप बेसिक सीख चुके हैं, आपको Tenses आते हैं, Tenses सीख चुके हैं, अब इसके बाद हम इंग्लिश बोलने की प्रैक्टिस कैसे स्टार्ट करें, तो इसमें स्ट्रक्चर सेंटेंसेस बताए गए हैं। और जब भी आप किसी से बात करते हैं तो इन सारे सेंटेंसेस और स्ट्रक्चर का आप अपने जीवन में इंग्लिश बोलने में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आज का वर्ड कितना आसान है, गो। गो कितना आसान वर्ड है और स्पोकन इंग्लिश में कैसे कैसे यूज किया जाता है, वो सारी चीज़ें आप नोट्स जरूर बनाइएगा। कॉपी में हिंदी इंग्लिश दोनों तरीके से नोट्स बनाइएगा। नोट्स जब बनाते हैं तो वो चीज़ आपके दिमाग में सेट हो जाती है, थोड़ी देर के लिए रुकती है। केवल वीडियो देखने से फ़ायदा नहीं होगा, पहले देखिए, कॉपी पे नोट्स बनाइए, हिंदी लिखिए फिर इंग्लिश लिखिए और उसके बाद इनकी प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर दीजिए, यानी डेली लाइफ में इस्तेमाल करना स्टार्ट करिए जहाँ पर हो सकते हैं। तो देखते हैं आज का वर्ड है गो। कितना आसान है। गो मीन्स जाना होता है और गो की सेकेंड फॉर्म वेंट और गॉन होती है। अब यहाँ पर कुछ सेंटेंसेस लिखे हुए हैं, बहुत आसान है, लेकिन पूरा वीडियो देखेंगे तो काफ़ी सीखने को आपको मिलेगा। I go to school every day, मैं रोज स्कूल जाता हूँ। ये टेंस आप पढ़ चुके हैं, प्रेजेंट इंडेफिनिट का है। I go to school every day, मैं रोज स्कूल जाता हूँ। अगला देखिए sentence, have you gone mad. ये गो की सेकेंड थर्ड फॉर्म गॉन होती है। Have you gone mad, mad means होता है पागल, तो गो मैड मीन्स होता है पागल होना। तो have you gone mad, क्या तुम पागल हो गए हो, इस तरीके से भी यूज करते हैं। गो क्रेजी भी हम पागल होने के लिए यूज करते हैं। Have you gone crazy, क्या तुम पागल हो गए हो। हिंदी जरूर लिख लीजिएगा, तभी आप इनको अच्छे से समझ पाएंगे। केवल वीडियो नहीं देखिए, पहले साथ में नोट्स भी बनाते रहिएगा वीडियो रोक रोक करके। Have you gone bananas, go banana एक ईडियम होता है। गो बनानाज मीन्स होता है पागल होना। तो have you gone bananas, क्या तुम पागल हो गए हो। गो बनाना मीन्स तो केला होता है, लेकिन गो बनानाज मीन्स होता है पागल होना। तो इसको ये एक ईडियम होता है, एक मुहावरा होता है जो गो से बनता है। So have you gone bananas, क्या तुम पागल हो गए हो। Have you gone crazy, have you gone mad, सबका मतलब एक ही होता है। Have you gone nuts भी बोलते हैं, क्या तुम पागल हो गए हो। तो अगर किसी से बोलना है पागल हो गए हो क्या, have you gone bananas, have you gone mad, have you gone crazy, इस तरीके से आप बोल सकते हैं।
अगला देखिए गो का इस्तेमाल कैसे किया जाता है। Where does this road go, किसी से अगर बोलना है यह रोड कहाँ जाती है, where does this road go, this road goes to Lucknow, या रोड लखनऊ जाती है। This road goes to Delhi, या रोड दिल्ली जाती है। So where does this road go, या रोड कहाँ जाती है। Present indefinite tense. Tense अगर नहीं पढ़ा है तो प्लेलिस्ट में जाइए, सारे टेंस अच्छे से पढ़िए, प्रैक्टिस करिए, बोल बोल करके आप अच्छे से समझ जाएंगे। अगला देखिए सेंटेंस, they came at 6। अगर टेंस नहीं आते हैं तो नहीं समझ पाएंगे। They came at 6, वो 6 बजे आए। केम की सेकेंड फॉर्म के कम की सेकेंड फॉर्म केम होती है। They came at 6, वो 6 बजे आए, एंड वेंट एट 9, और 9 बजे चले गए। इस तरीके से बोल सकते हैं। How did your interview go, अब यहाँ पर देखिए गो का एक और इस्तेमाल किया गया है। How did your interview go, आपका इंटरव्यू कैसा रहा। अगर आपको किसी से पूछना है how was your interview या how did your interview go, आपका इंटरव्यू कैसा रहा। तो जवाब अगर देना है तो आप जवाब ऐसे दे सकते हैं, my interview went very well, मेरा इंटरव्यू बहुत अच्छा गया। My interview went very well. तो इस तरीके से गो वेल मतलब अच्छा करना होता है। My exams are going well, मेरे एग्जाम्स अच्छे चल रहे हैं। तो इस तरीके से गो वेल मीन्स अच्छा करना होता है। तो my interview went well, मेरा इंटरव्यू अच्छा गया। और यहाँ पर देखिए go bald, go bald, bald means गंजा होता है, बाल नहीं होते, तो गो बाल्ड मीन्स होता है गंजा होना। तो गो बाल्ड गंजा होना, अगर किसी बोलना है कि वह गंजा हो गया है तो he has gone bald ऐसे बोल सकते हैं। गो ब्लाइंड, ब्लाइंड मीन्स अंधा होता है, गो ब्लाइंड मीन्स अंधा होना होता है। गो मैड अभी आपको बताया है, गो मैड मीन्स पागल होना होता है। गो बैंकरप्ट, बैंकरप्ट मीन्स होता है दिवालिया होना। दिवालिया होना मतलब जब आप जानते हैं दिवालिया होना, उसको देख सकते हैं, ठीक है। बैंक से जब ढेर सारा लोन ले लेते हैं, उसको नहीं चुका पाते हैं, तो बैंक उनको दिवालिया घोषित कर देती है। तो गो बैंकरप्ट मीन्स होता है दिवालिया होना। यहाँ पर एग्जाम्पल्स भी दिए गए। He has gone bald, वह गंजा हो गया यानी खोपड़ी के बाल नहीं रहे। He has gone bald. He has gone blind, वह अंधा हो गया है। He has gone bankrupt, वह दिवालिया हो गया है यानी उसको दिवालिया घोषित कर दिया है। He has gone bankrupt, वह दिवालिया हो गया है। इस तरीके से आप यूज कर सकते हैं। अगला देखिए सेंटेंस यहाँ पे लिखा है, हिंदी जरूर लिख लीजिएगा सारे सेंटेंस की हिंदी और फिर इंग्लिश। पहले नोट्स बनाना आपको आना चाहिए, पहले हिंदी लिखिएगा फिर इंग्लिश लिखिएगा। जैसे आपको बोला है his hair is going grey, तो गो ग्रे, ग्रे मीन्स तो भूरा होता है, लेकिन यहाँ पर हम गो ग्रे का मतलब यहाँ पर यूज करते हैं सफ़ेद होने के लिए। बालों को ये नहीं बोलते हैं कि his hair is going white, बाल ग्रे होते हैं, बोलते तो सफ़ेद हैं। अपने यहाँ जो बाल होते हैं वो सफ़ेद होते हैं, लेकिन ब्रिटिश जहाँ से इंग्लिश आई वहाँ उनके बाल सफ़ेद नहीं होते, उनके बाल ग्रे होते हैं। इसीलिए हम वाइट ना यूज करके ग्रे यूज करते हैं। His hair is going grey, उसके बाल सफ़ेद हो रहे हैं, इसका मतलब है his hair is going grey, उसके बाल सफ़ेद हो रहे हैं। तो गो ग्रे मीन्स होता है सफ़ेद होना, बालों के लिए यूज किया गया। His hair, और हेयर के साथ आर नहीं लगाएंगे, सिंगुलर ही यूज करते हैं। His hair is going grey, उसके बाल सफ़ेद हो रहे हैं। यहाँ पर भी इस तरीके से भी आप यूज कर सकते हैं। I forgot, मैं भूल गया। I forgot how the next line goes. अगर आप जैसे कुछ आप सुना रहे हैं, कोई कविता सुना रहे हैं, कोई गाना सुना रहे हैं और आप भूल गए, तो आप ऐसे बोल सकते हैं I forgot how the next line goes. आगे की लाइन क्या है, कैसे बोली जाएगी, आगे की लाइन क्या है, मैं भूल गया। I forgot how the next line goes, आगे की लाइन है क्या, मैं भूल गया। This clock, ये भी एक यूज है। This clock doesn't go, या घड़ी नहीं चलती है, तो घड़ी को चलने के लिए आप भी गो का इस्तेमाल कर सकते हैं। This clock doesn't go, या घड़ी नहीं चलती है। अगला देखिए, ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है। His mind is going. अब यहाँ पर क्या मतलब है, his mind is going, यहाँ पर इसका मतलब है उसका दिमाग जा रहा है, मतलब इसका ये है he is losing his mental power, उसकी जो मानसिक शक्ति है, दिमाग जो है उसका कम हो रहा है। His mind is going यानी उसका दिमाग कम हो रहा है। He is losing his mental power, मानसिक ताकत जो है ना, दिमाग की बुद्धि उसकी कम हो रही है, इसका मतलब यह है उसकी बुद्धि कम हो रही है, his mind is going. अगला देखिए, गो टू हेल, ये बहुत ज़्यादा यूज करते हैं, बाहर में जाओ, go to hell, hell means होता है नर्क, तो गो टू हेल मतलब नर्क में जाओ, go to hell. Go to heaven नहीं बोलते हैं, स्वर्ग में जाओ बोल सकते हैं आप। Go to heaven, heaven means स्वर्ग होता है और हेल मीन्स नर्क होता है। एक इसके लिए कहावत भी यूज करते हैं, ठीक है, हेल और heaven. Everybody wants to go to heaven but nobody wants to die. हर कोई हेवन जाना चाहता है, जन्नत जाना चाहता है, लेकिन मरना कोई नहीं चाहता। ये इंग्लिश से रिलेटेड भी हो सकता है। इंग्लिश बोलना हर कोई सीखना चाहता है, लेकिन बोलना कोई नहीं चाहता, गलती ना हो मुझसे, बस हमें आ जाएगी इंग्लिश तब हम बोलना स्टार्ट करेंगे, ऐसा कहीं नहीं लिखा है। आप बोलना स्टार्ट करिए, आज से ही बोलना स्टार्ट करिए and you will start learning English, आप इंग्लिश बोलना स्टार्ट कर देंगे। तो ये वीडियो बस यहीं तक है, हम यहाँ पर बस we will do up to here. और ये वीडियो कैसा लगा नोट्स अच्छे से बना लीजिएगा, कमेंट करके जरूर बताइएगा। word of the day, हम रोज एक word of the day देंगे और कमेंट करके जरूर बताइएगा क्या ऐसे वीडियो आप और चाहते हैं, ऐसे वीडियो हमें डेली बेसिस पे अपलोड करना चाहिए। अगर कोई सजेशन होता है तो आप हमें ज़रूर बताइएगा। लेकिन अगर इंग्लिश बोलना सीखना है तो आज से ही इंग्लिश बोलना स्टार्ट कर दीजिए। वीडियो देखिए, लेकिन वीडियो देखने से बेहतर है आप इंग्लिश में बात करना स्टार्ट करेंगे, तभी आपका फ़ायदा होगा। इन वीडियो से कंटेंट मिलेगा, इंग्लिश में बात करेंगे तो आप अपनी इंग्लिश को बेहतर बना पाएंगे। कोई सजेशन होता तो ज़रूर बताइएगा, नोट्स ज़रूर बनाइएगा अच्छे से, सेंटेंसेस जितने बताए गए हैं इनको इम्प्लीमेंट करेंगे डेली बेसिस पे, आप अपनी इंग्लिश को बेहतर बना पाएंगे। Will see you in the next video.